Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे हैं और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का डेली का चार्ट लगा हुआ है और यहाँ पर आज हमें एक अपसाइड मोमेंटम देखने को मिला और निफ्टी में और बैंक निफ्टी में दोनों में भी प्राइस एक इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट लेवल पे आ चुकी है। और ये ब्रेकआउट लेवल हमने प्रीवियस वीडियो में, मतलब कल के वीडियो में भी डिस्कस किया था और आज के वीडियो में भी वो लेवल यहाँ पर बताने वाला हूँ। यहाँ पर हम पूरा analysis डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर क्या डिस्कस किया हुआ था, हमने यहाँ पर बोला था कि प्राइस जो है आप यहाँ पर देख सकते हो कि एक ट्रेंड लाइन के, एक रेजिस्टेंस वाले ट्रेंड लाइन के आसपास आ चुका है और यहाँ पर हमने एक स्ट्रक्चर डिफाइन किया था। वो स्ट्रक्चर कौन सा है, एक इंपल्स मूव, उसके बाद में एक retracement, impulse move, retracement, impulse move और ये एक रिट्रेसमेंट। इस वजह से हमने प्रीवियस स्विंग हाई से लेके प्रीवियस स्विंग लो तक यहाँ पर हमने फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लगाया और आप यहाँ पर देख सकते हो ये 0.5, 0.382 और 0.618 हमारे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम कर रहे हैं, ठीक है। और आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस जो है वो इस वाले ब्रेकआउट लेवल पे आ चुका है। अभी अगर हमें यहाँ पर से कल अगर मैं आपको लेवल बताना चाहूँ तो वो एग्जैक्टली लेवल जहां पर आज मार्केट क्लोज हुआ है यही लेवल है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि अप्रोक्सीमेटली 16,000 इस वाले लेवल का अगर प्राइस कल ब्रेकआउट कर देता है तो हमें यहाँ पर से पोटेंशियल मोमेंटम देखने को मिल सकता है, अपसाइड में रैली देखने को मिल सकती है। और ये रैली कब तक जा सकती है, डायरेक्टली यहाँ पर 0.618 का रेजिस्टेंस होगा। आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा गैप है, ये गैप यहाँ पर से कल फिल हो सकता है, पर प्राइस को यहाँ पर सक्सेसफुली ब्रेकआउट करना पड़ेगा, ठीक है। अभी यहाँ पर हम ट्रेड किस तरीके से ले सकते हैं, ये पूरा analysis मैंने आपको समझाया कि प्राइस इंपॉर्टेंट लेवल पर है, पर यहाँ पर हम ट्रेड किस तरीके से ले सकते हैं। अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप क्लियरली देख सकते हो कि प्राइस ने जो मैंने आपको कल लेवल बताया था ये वाला यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट लेवल है। यस, मैंने यहाँ पर कोई लॉन्ग के ट्रेड्स नहीं लिए, आज मैंने बहुत अपॉर्चुनिटीज मिस की, क्योंकि क्योंकि यहाँ पर मेरा बियरिश सेंटिमेंट बन रहा था कि प्राइस यहाँ पर बहुत ही अच्छा फॉल दिखा रहा है, हो सकता है कि प्राइस यहाँ पर 15,800 के लेवल को ब्रेक डाउन करे और यहाँ पर से मैं शॉर्टिंग की ट्रेड लूँ, ठीक है। अदरवाइज मैंने आपको बोला था यहाँ पर टॉप से लेके बॉटम तक हमें फिबोनाची लगानी है। फिबोनाची पे अगर 5 मिनट टाइम फ्रेम में कोई रिवर्सल पैटर्न बनेगा तो मैं शॉर्ट करने वाला हूँ, यहाँ पर ऊपर मैं लॉन्ग नहीं जाऊंगा। तो मैं यहाँ पर कोई भी ट्रेड नहीं बना क्योंकि यहाँ पर सेलिंग साइड में भी कोई अच्छा रिवर्सल पैटर्न नहीं बन रहा था और अपसाइड में बहुत ही अच्छी रैली लग रही थी और मेरा यहाँ पर व्यू बेरिश था इसी वजह से। पर यहाँ पर हमें कल बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटीज बन सकती है। अभी आप यहाँ पर सिंपल देख सकते हो कि 16,000 पे मार्केट यहाँ पर क्लोज हुआ है। अगर प्राइस यहाँ पर रेंज में ओपन होता है या फिर थोड़ा सा गैप डाउन ओपन होता है तो कोई भी बुलिश कैंडल देखकर हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स ले सकते हैं। एक बहुत ही अच्छा लॉन्ग का ट्रेड हमारे लिए यहाँ पर बन सकता है। डायरेक्टली रेजिस्टेंस अगर मैं आपको एक्यूरेटली लेवल बताना चाहूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये हमारा 0.618 का ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, रेजिस्टेंस का लेवल है।
फिबोनाची का लेवल है, ये लेवल कौन सा है, 16,180 का लेवल है। ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। अदरवाइज यहाँ पर बहुत ही अच्छा स्पेस है। यस, हम इसके बीच के टारगेट किस तरीके से डिसाइड कर सकते हैं वो भी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। अगर प्राइस इसी तरीके से ऊपर बढ़ेगी तो सिंपल हमें यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन टूल लेना है और प्रीवियस ये जो करेक्शन लगा था इसको टॉप से लेके बॉटम तक खींचना है। और ये लेवल आप देखिए कि कितने अच्छे से काम कर रहे हैं। आप यहाँ पर देखिए ये जो 1.272 का लेवल है ये हमारे लिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करेगा, मतलब हम एज ए टारगेट इसे रख सकते हैं। देन 1.618 और हमारा 0.618, ये दो लेवल्स यहाँ पर कोइंसाइड कर रहे हैं। इसी वजह से ये थर्ड इंपॉर्टेंट हमारा इंपॉर्टेंट हम कह सकते हैं कि प्राइस यहाँ पर से एक रिजेक्शन लेके हमें प्रॉफिट बुकिंग भी देख सकती है। इसी वजह से अगर हम कोई यहाँ पर ट्रेड ले रहे हैं तो वहां पर हमें प्रॉफिट बुकिंग करनी ही पड़ेगी, ठीक है। तो कुछ इस तरीके के ट्रेड्स यहाँ पर मैं लेना चाहूंगा। 1.272 अगर ब्रेक करेगा, यहाँ पर से 1.272 ब्रेक करेगा तो यहाँ पर भी हम पुल बैक देखकर अच्छे लॉन्ग के ट्रेड्स प्लान कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर मेरा प्लान होने वाला है निफ्टी में। और सेकेंड यहाँ पर से प्लान बनता है कि फेक ब्रेकआउट। अगर प्राइस यहाँ पर से ये ब्रेकआउट फेक ब्रेकआउट बन जाता है तो सिंपल हमें क्या करना है, यहाँ पर ये एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन बन के आ रही है, इसे ड्रॉ करना है। अगर प्राइस इसके नीचे निकलता है देन श्योरली मैं कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी लूंगा। अगेन इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा 15,800 का। तो यहाँ पर मेरा पूरा प्लान आपको बता दिया है निफ्टी का। अभी यहाँ पर से थोड़ा सा बैंक निफ्टी के ऊपर डिस्कस करते हैं। तो बैंक निफ्टी में ही अपने इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट लेवल पे आ चुका है। अभी वो लेवल कौन सा है, यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन भी है और अपना फिबोनाची का रेशो भी है। हमने यहाँ पर भी क्या किया होता, प्रीवियस स्विंग हाई से प्रीवियस स्विंग लो को हमने यहाँ पर फिबोनाची लगाया था और आप देख सकते हो एक्यूरेटली 0.5 पर प्राइस यहाँ पर रिजेक्शन ले रही थी। और अभी लास्ट कैंडल ने इसका ब्रेकआउट करने का ट्राई किया है। अगर कल ये ब्रेकआउट सक्सेसफुल हो जाता है देन डायरेक्टली यहाँ पर रेजिस्टेंस होगा 0.618 का। सारे लेवल्स आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, पर सबसे पहले ये डिस्कस कर लेते हैं कि 15 मिनट टाइम फ्रेम में हम किस तरीके से यहाँ पर ट्रेड ले सकते हैं। तो आप सिंपली देख सकते हो प्राइस अभी यहाँ पर क्लोज हुआ है 34,355 पर। अगर प्राइस यहाँ पर रेंज में ओपन होता है या फिर इस वाले लेवल के ऊपर ओपन होता है तो यहाँ पर हम कोई भी बुलिश कैंडल देखकर एक बहुत ही अच्छा लॉन्ग का ट्रेड प्लान कर सकते हैं, ठीक है। डायरेक्टली यहाँ पर से टारगेट क्या होगा हमारा, यहाँ पर 0.618 का लेवल, वो लेवल कौन सा आ रहा है वो भी आपको यहाँ पर एक्यूरेटली बता देता हूँ। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो लगभग लगभग यहाँ पर thirty four thousand six hundred and twenty five का ये यहाँ पर लेवल निकल के आ रहा है। ये मेरे लिए, या फिर आप राउंड नंबर भी पकड़ सकते हो 34,600 का लेवल यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है, जो कि है 0.618 का लेवल, जो फिबोनाची हमने यहाँ पर डेली टाइम फ्रेम में लगाई थी। तो यहाँ पर भी एक बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट दिख रहा है, तो हमें तो अभी यहाँ पर ये ब्रेकआउट दिख रहा है। अगर ये फेक ब्रेकआउट कल निकल के आता है, प्राइस अगर यहाँ पर अगेन हमारे जो 0.5 का लेवल है 34,200 का लेवल है, इसके नीचे निकल आती है तो कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से अगेन शॉर्ट के ट्रेड्स लिए जा सकते हैं। ये फेक ब्रेकआउट साबित हो जाएगा, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हो कि बहुत लोगों ने आज यहाँ पर BTST के लिए या फिर यहाँ पर से स्विंग trading की पोजीशंस बनाई होगी। अगर प्राइस ये फेक ब्रेकआउट साबित कर देता है तो डाउन साइड में मोमेंटम बहुत ही अच्छा बन सकता है। अगर अप साइड में, में आएगा तो अच्छा मोमेंटम बनेगा, अगर ये लो ब्रेक करेगा तो यहाँ पर से भी डाउन साइड में मोमेंटम बहुत ही अच्छा बनेगा। एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है कल, ठीक है। तो ये पूरा प्लान यहाँ पर मेरा बैंक निफ्टी में होने वाला है। अभी यहाँ पर से स्टॉक्स की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक यहाँ पर मैंने सिलेक्ट किया है एक्साइड इंडस्ट्रीज। ये स्टॉक यहाँ पर मैंने क्यों सिलेक्ट किया है, अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि एक्साइड इंडस्ट्रीज अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट वाले ट्रेंड लाइन पर है। प्राइस ने यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर और अभी प्राइस यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है और काइंड ऑफ यहाँ पर एक फॉलिंग वेज पैटर्न बना रहा है और इसका अभी यहाँ पर ब्रेकआउट हो रहा है, ठीक है। अगर ये ब्रेकआउट यहाँ पर से सक्सेसफुल हो जाता है तो यहाँ पर से हमें एक बहुत ही अच्छा अपसाइड में पोटेंशियल मूव देखने को मिल सकता है। और अगर ये एक फेक ब्रेकआउट निकलता है फिर भी हमें डाउन साइड में एक बहुत ही अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी यहाँ पर एक इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न भी बन रहा है, इसी वजह से ट्रेंडिंग मूव हमें यहाँ पर कल देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर अगर हम पूरा स्ट्रक्चर देखेंगे तो प्राइस एक बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट, उसके बाद में रीटेस्ट और यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न बना रही है। अगर प्राइस अपने डब्ल्यू पैटर्न के नेकलाइन को ब्रेकआउट करती है देन श्योरली मैं यहाँ पर से लॉन्ग का ट्रेड लेना चाहूंगा और अपने ट्रेंड लाइन के अगर ये नीचे निकल आता है तो कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी लेना चाहूंगा। अभी यहाँ पर से नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है कैनरा बैंक। कैनरा बैंक भी वो अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन पर है और इंपॉर्टेंट सपोर्ट पर भी है और यहाँ पर से एक अपसाइड में पोटेंशियल मूव देखने को मिल सकती है। अभी वो सपोर्ट कौन सा है, अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर एक प्रीवियस स्विंग हाई लगा था, ये वाला प्रीवियस स्विंग हाई, प्राइस ने इसको ब्रेकआउट कर दिया, रिटेस्ट कर दिया, यहाँ पर से एक अच्छी मूवमेंट देखने को मिली और प्राइस फिर से इस वाले लेवल पर सपोर्ट ले रहा है। और सपोर्ट लेके आप यहाँ पर देख सकते हो कि सपोर्ट लेके यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न फॉर्म कर रहा है और यहाँ पर से अपने जो ट्रेंड लाइन है, यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन जो बन रही है, इसका ब्रेकआउट करने का ट्राई कर रहा है। अगर ये ब्रेकआउट सक्सेसफुल हो जाता है देन श्योरली हमें यहाँ पर से एक बहुत ही अच्छी अपमूव देखने को मिल सकती है। किस तरीके से ट्रेड लेना है, यहाँ पर सबसे पहले हमें फिबोनाची रिट्रेसमेंट का भी टूल लेना है। यहाँ पर हमें टॉप से लेके बॉटम तक फिबोनाची लगानी है और आप यहाँ पर देख सकते हो कि एग्जैक्टली जिस तरीके से बैंक निफ्टी या फिर निफ्टी में स्ट्रक्चर बन रहा है उसी तरीके से यहाँ पर कैनरा बैंक में भी बन रहा है। प्राइस 0.5 पर भी है, इस वाले ट्रेंड लाइन पर भी है। अगर ये 0.5 का लेवल ब्रेकआउट हो जाता है तो डायरेक्टली हमें यहाँ पर रेजिस्टेंस होगा 0.6 मिनट का। किस तरीके से यहाँ पर ट्रेड लेना है, अगर हम यहाँ पर से 50 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो हमें सिंपल यहाँ पर कुछ लेवल्स मार्क करने हैं, जैसे कि यहाँ पर नाइन, 194 का लेवल आ रहा है जो कि ये 0.5 का लेवल। अगर प्राइस कल इसके ऊपर ओपन होती है या फिर रेंज में ओपन होकर इस वाले लेवल को ब्रेकआउट करती है तो कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से लॉन्ग का ट्रेड हम लिया जा सकता है। बहुत ही सिंपल ट्रेड बन रहा है। और अगर ये एक फेक ब्रेकआउट हो जाता है, मतलब हम मान लेते हैं कि प्राइस जो है वो यहाँ पर से नीचे गिरना चालू कर देती है और अपने इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन के नीचे आ जाती है। इस वाले ट्रेंड लाइन के अगर नीचे आ जाती है तो कोई भी पुल बैक देखकर यहाँ पर से शॉर्टिंग का भी ट्रेड लिया जा सकता है। ठीक है, तो ये है मेरे सारे स्टॉक्स के analysis और निफ्टी और बैंक निफ्टी के analysis. होप आपको analysis समझ में आ गई होगी, पसंद आ गई होगी। अगर analysis पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.